नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? तैयार हैं स्कूल चलने के लिए? तो चलिए चलते हैं अपने स्कूल और गाना गाते गाते चलते हैं। हो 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 स्कूल चले हम, हाँ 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 स्कूल चले हम, हो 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 स्कूल चले हम, आहा हाँ स्कूल चले हम, और आ गए हम अपने स्कूल और अपनी हिंदी की कक्षा में। चलिए देखते हैं हमें आज क्या पढ़ना है, लेकिन उससे पहले रिकैप। हम अभी अपनी मात्राओं का अभ्यास कर रहे हैं। तो हमने अब तक अ, आ, इ, ई, उ, ऊ की मात्राओं का अभ्यास किया है। अब हम पढ़ेंगे री की मात्रा का अभ्यास। चलिए उससे पहले हमारी ये कविता हो जाए, आप सब मेरे साथ गाएंगे, ठीक है? अ से अनार, आ से आम, होते हैं सब मिलकर काम। ई से इमली, ई से ईख, अच्छी अच्छी बातें सीख। ऊ से उल्लू, ऊ से ऊन, री से ऋषि को करो प्रणाम, और बताओ अपना नाम, है ना? चलिए बढ़ते हैं आगे और आज हम करेंगे री की मात्रा, री की मात्रा का अभ्यास। यूं तो हमने री की मात्रा पहले पढ़ ली है, तो क्या आप मुझे बता सकते हो इसमें री की मात्रा के कौन कौन से शब्द आप ढूंढ पा रहे हो? हम्म, जी हाँ, आपने ढूंढा मृग, आपने ढूंढा ऋषि, आपने ढूंढा वृक्ष। बहुत अच्छे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये है री स्वर और ये है री की मात्रा, जो हम अपने लेटर्स के नीचे ऐसे लगाते हैं, तो उसका प्रोनाउंसिएशन, उसका उच्चारण भी बदल जाता है। जैसे क में हमने री की मात्रा लगाई तो ये बना क्री, ख में हमने री की मात्रा लगाई तो ये बना ख्री, ग में हमने री की मात्रा लगाई तो ये बना ग्री, घ में हमने री की मात्रा लगाई तो ये बना घ्री। तो आप देख रहे हैं ना, क, ख, ग, घ, इन सब का साउंड अलग है। जब हम क कहते हैं तो देखिए आवाज कहाँ से निकलती है, क, ख, ग, घ, ठीक है। ये सब का उच्चारण अलग है और जब हम इसमें री की मात्रा लगाते हैं तो इसका उच्चारण अलग हो जाता है, जैसे क्री, ख्री, ग्री, घ्री। आप इसको बोलने की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हम देखेंगे री की मात्रा से लगे कुछ शब्दों को, जो हमने पहले पढ़ रखा है, एक अभ्यास करते हैं। न में री की मात्रा प्लस प बना नृप मीन्स किंग। म में री, री की मात्रा प्लस ग बना मृग मीन्स डियर। व में री की मात्रा प्लस छ बना वृक्ष मीन्स ट्री। ह में री की मात्रा द य बना हृदय मीन्स हार्ट। क में री की मात्रा प्लस श प्लस का बना कृषक मीन्स किसान। तो ये हमने देखे कुछ री की मात्रा से बने शब्दों को। एक बहुत महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट बात, जब हम री की मात्रा लगाते हैं ना तो हमारी री की मात्रा हर एक व्यंजन में नहीं लगती है। तो आप देखेंगे कुछ व्यंजनों को मैंने सर्कल किया है। जो व्यंजन सर्कल में है उनमें री की मात्रा नहीं लगती है। ठीक है, हमने री की मात्रा क में लगाई, ठ में लगाई है, फ में लगाई है, स में लगाई है, लेकिन हमने री की मात्रा य, र, य इनमें नहीं लगाई है। तो जो व्यंजन सर्कल में है उनमें री की मात्रा नहीं लगती है। आइए देखते हैं री की मात्रा से बने कुछ वाक्यों को। सर्दी की ऋतु आ गई, पूर्ण विराम। आप देख रहे हैं हमने यहाँ पे री मात्रा का प्रयोग नहीं किया है, हमने यहाँ पे री स्वर को लेकर एक शब्द बनाया है ऋतु। ऋतु मीन्स मौसम, मतलब सीजन। सर्दी की ऋतु आ गई, पूर्ण विराम। कृषक कृषि करता है, पूर्ण विराम। कृषक मीन्स फार्मर, कृषि मीन्स फ़ार्मिंग, एग्रीकल्चर करता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे हमने क में री की मात्रा लगाई है तो हमारा स्वर बना क्री। आइए देखिए कुछ और वाक्य। मृग तृण खा रहा है, पूर्ण विराम। मृग तृण खा रहा है, हमने यहाँ पे री की मात्रा लगाई है। भृगु ऋषि पधारे, भृगु इन ऋषि का नाम है, भ में हमने री की मात्रा लगाई है, ऋषि में हमने री स्वर का प्रयोग किया है, तो ये बना भृगु ऋषि पधारे। कृषक गृह से निकला, कृषक मतलब किसान, ये कृषक है, ये इसका गृह है, मतलब उसका घर है, तो ये बना कृषक गृह से निकला।
अब हम देखेंगे री की मात्रा के कुछ और वाक्य और इन्हें बोलने की प्रैक्टिस करेंगे। जैसे, ऋषि के गृह के पास एक वृक्ष है। कृषक के पास एक मृग है। मृग चल रहा है। हमें किसी से घृणा नहीं करनी चाहिए। वह कृषि करता है। घृणा के पात्र मत बनो। भारत हमारी मातृभूमि है। वृक्ष के पास ही मृग खड़ा है। तो हमने यहाँ पे कुछ वाक्यों को पढ़ा है। आप भी इसे रीडिंग करने की प्रैक्टिस करेंगे। धन्यवाद।